प्रभुपाद द्वारा हुई थी वह प्रभुपाद द्वारा हुई थी वह कृष्ण भग्षी जो भारत में अनाधिकाल से चलिया रही है उसे पूरे विश्व में बांटना यही इस संस्था का उद्देश रहा है श्रील प्रभुपाद के बाद इसकौन संस्था का नेतृत्व गवर्निंग बौडी कमिशन के अंतरगत है जिसमें विश्व के अलग अलग देशों के आध्यत्मिक नेताओं का समावेश है इसमें किसी भी देश के नेताओं का अट्यादिक विशेशाधीकार नहीं है इस प्रकार सदस्यता या नेतृत्व इन दोनों ही दृष्टी से इसकौन केवल अमरीकी संस्था नहीं अपितू अंतरराश्ट्रिय संस्था है इसकौन की अपनी एक आधर्श योजना है जिसके अंतरगत हर केंद्र को वित्य दृष्टी से आत्म निर्भर बनकर अपना अपना खर्च चलाना होता है श्रील प्रभुपादशी एक मंदिर का अन्य मंदिरों पर निर्भर रहना पसंद नहीं करते थे क्योंकि यह आलस्य को बढ़ावा देता है इसलिए मंदिर में आई धनराशी एक मंदिर से दूसरे मंदिर नहीं दी जाती यहां तक कि एक देश में ही स्थित एक मंदिर से दूसरे मंदिर में भी यह धनराशी हस्तांतरित नहीं की जाती तो देश के बाहर भेजने की बात का तो क्या कहना मंदिरों के स्वयम संपोशन के इस सिधांत को भारत के पवित्रतीर सिसल व्रंदावन और मायापूर में स्थित मंदिर ही केवल अपवाद है श्रील प्रभुपाद यह चाहते थे कि इन स्थानों पर भव्य राजसी थाडबांट वाले सांस्कृतिक केंद्र बने जो दुनिया भर के जिग्यासुओं को भक्तिमय आध्यात्मिक आश्रे की ओर प्रिरित करे इसलिए उन्होंने विश्व में स्थित सभी भक्तों यहों मंदिरों को इन आध्यात्मिक प्रकल्पों को मदद करने के लिए प्रिरित किया उदाहरन के तौर पर हम देख सकते है कि अमरिका के प्रसिद्ध उद्योगपती हिन्री फोर्ड के पोते अल्फरेड फोर्ड जी ने कलकत्ता के पास श्रिधा मायापूर जो इसकौन का प्रमुख केंद्र है मायापूर का यह मंदिर विश्व का सबसे बड़ा वैदिक मंदिर बनने जा रहा है जो भारत की सांस्कृतिक महिमा को बढ़ा रहा है इसलिए जब जब ऐसे अपवाद प्रसंगों में यह दान हस्तांतरित होता है तो वह भारत से अन्य देशों में नहीं अपीतु पूरे विश्व से भारत में होता है जो भारत की सांस्कृतिक महिमा को ही बढ़ाता है इसकौन संस्था अपने संस्था का चारिय श्रील प्रभुपाद जी के दृष्टिकोंड का अनुसरन करती है श्रील प्रभुपाद जी की यह व्यापक दूर दुर्ष्टी थी कि जिस प्रकार अपाहीज और अंधा एक दूसरे के पूरक सित्ध हो सकते हैं उसी प्रकार भारत और पाश्यमात्य देश एकत्रा आकर अध्यत्मिक ज्यान को बांड सकते हैं पश्यम में भौतिक संपर्णता आधिक है परंतु अध्यत्मिक ज्यान के अभाव के कारण बह अंधे वेक्ति के समान हैं और भारत में अध्यत्मिक दिशा देने की शक्ती है किन्तु सैंक्डो वर्षों से विदेशी शासकों के शोशन के कारण आर्थिक दुरबलता है इसलिए वह एक अपाहिज वेक्ति के समान है इसकौन संस्था भारत के अध्यत्मिक ज्यान और पश्रिम की भौतिक प्रवेणता का मेल कराकर पूरे विश्व को अध्यत्मिक ज्यान देकर उन्नत करा रहा है कुछ अविवेकी भारतियों के पिचार से इस कौन को विदेशी संस्था माना जा रहा है परन्तु यह असत्य है भारत में चली आई कृष्ण भक्ती की परंपरा ही इस संस्था का मूल आधार है और केवल दुनिया भर को इस उन्नत परंपरा से आवगत कराने के लिए ही विश्व के संसदनों का प्रयोग कर रही है पूरे विश्व में भारत के अध्यत्मिक ज्यान को बांटने में इसकौन जो योगदान दे रहा है उसकी प्रतिष्टित राजनितिग्यों विबिन्य धर्मों के विचारकों और विद्वानों द्वारा सराहना की गई है इसके उधारन के तौर पर भारत के भुधपूरो प्रधान मंतरी अटल विहरी वाजपेजी ने कहा था इसकौन के समरूप शायद ही कोई संसा होगी जो राश्ट्रियता के जातियता के परेजा कर बाहरी साथगी रख कर और अपने अनुयाईयों की आध्याद्मिक शक्ति के आधार पर तेजी से वईश्वीक परसार कर रही है साड़े तीन दशकों से भी कम समय में इसकौन को विश्व के अलग-अलग देशों में मंदिरों की सापना करने में सफलता प्राप्त हुई है इसकौन ने वास्तों में भगवद गीता के संदेश का वईश्वी करन किया है